हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, वेलकम टू नीट पे जीत सीरीज ऑफ LearnoHub. तो मैं हूं Shubham from LearnoHub, the free learning platform, जहां पर आप Physics, Chemistry, Maths, Biology सब कुछ पढ़ सकते हो, वो भी absolutely for free at LearnoHub.com। तो चलो शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता होगा, इस वीडियो में हम लोग क्या करने वाले हैं, हाइड्रोजन का कॉन्सेप्ट एड ऑन है, ये दूसरा वाला कॉन्सेप्ट एड ऑन है। इससे पहले वाले कॉन्सेप्ट एड ऑन में हम लोग ने डाई हाइड्रोजन और हाइड्राइड्स के बारे में पढ़ा था, इसमें हम लोग Water और पेरोक्साइड के बारे में देख लेंगे। ओके, तो बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं एंड लेट्स रॉक। ओके, तो दोस्तों हम लोग ने हाइड्राइड्स तक की कहानी देख ली, हाइड्राइड्स तक के जो टॉपिक्स में आपको दिक्कत आ सकती है वो मैंने एक्सप्लेन कर दिया। अब Water और H2O2 बचा है और D2O बचा है। तो Water में भी बस ज़्यादा चीज़ें, इतनी सारी जो चीज़ें दी है हमें सभी पढ़ना है, बिल्कुल पढ़ना है। तो जैसे कि स्टार्ट हम लोग फिजिकल प्रॉपर्टीज से करते हैं, चैप्टर में Water के बहुत सारी फिजिकल प्रॉपर्टीज के बारे में बात की गई है। Water के हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से कैसे उस, मतलब Water के हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से उसके कितने सारे प्रॉपर्टीज हाई है, freezing point, boiling point, etcetera etcetera, वो सब आप पढ़ के भी समझ सकते हो आराम से। Okay, anomalous behaviour of water को भी समझ सकते हो आप, राइट, कि ice is right lighter than the water, liquid water, so उसके, उसका एप्लीकेशन, एक्वाटिक लाइफ जिंदा कैसे रह पाती है, वो सारी चीज़ें। इसके अलावा भी आइस का स्ट्रक्चर थ्री डी वाला भी वो भी अच्छे से समझाया गया है, ओके, टेक्स्ट बुक में। उसके बाद Chemical Properties पर अगर हम लोग Water के आए तो काफ़ी सिंपल सिंपल सी रिएक्शन है, जैसे कि एम्फोटेरिक बिहेवियर ऑफ Water. तो आपने इक्विलिब्रियम पढ़ा रहेगा, आपको लाउरी और ब्रॉन्स्टेड एसिड्स बेसिस पता होंगे तो वो समझ में आ जाएगा। बाद में रिडॉक्स मेथड से जो Water के रिएक्शन है, मतलब रिडॉक्स रिएक्शन जो Water शो करता है वो वाली है। ऐसे सिंपल सिंपल से दो तीन रिएक्शन है। लास्ट वाली जो रिएक्शन है हाइड्रेट्स फॉर्मेशन वाली, वो शायद आपको थोड़ी दिक्कत आ सकती है समझने में। ओके, तो वो मैं यहाँ पर डिस्कस कर लेता हूँ, फटाक से आपको बता देता हूँ। तो हाइड्रेट्स फॉर्मेशन में देखो सिंपल है, हम लोग एक्वियस सॉल्यूशन ऑफ सॉल्ट लेंगे। ओके, तो मैंने सपोज सॉल्ट का एक्वियस सॉल्यूशन ले लिया। अब जैसे कि मैंने बताया दिया था पहले ही कि एक्वियस मतलब Water, ओके, अगर बताया नहीं होगा, ब्राइन वाले केस में मैंने बताया था कि सैचुरेटेड NaCl का सॉल्यूशन, वैसे ही एक्वियस सॉल्यूशन ऑफ सॉल्ट मतलब आपको पता ही होगा अब। ओके, सिंपल सी चीज़ है, सॉल्ट का Water के साथ का सॉल्यूशन, जिस जहां पर सॉल्वेंट Water होता है वो होता है एक्वियस सॉल्यूशन। तो ऐसे मैं एक्वियस सॉल्यूशन लूंगा सॉल्ट का। ओके, अब इस एक्वियस सॉल्यूशन में से, ओके, मैं करूंगा सॉल्ट को क्रिस्टलाइज। तो अब क्रिस्टलाइजेशन प्रोसेस तो आपने इन डिटेल सीखी होगी, आरपी सर ने पढ़ाया होगा क्लास अपना जो ट्वेल्थ चैप्टर है, okay, basics of organic chemistry में। तो यहाँ पर भी हम लोग ओके क्रिस्टलाइजेशन करेंगे, सिंपली हम लोग ऊपर क्रिस्टल्स निकालेंगे सॉल्ट के, और ये क्रिस्टलाइजेशन में जो क्रिस्टल्स निकलेंगे वो प्योर क्रिस्टल्स होंगे। इस एक्वियस सॉल्यूशन जो है सॉल्ट का उसमें इंप्योरिटीज भी हो सकती है, पर जब हम लोग क्रिस्टलाइज करेंगे तो इसमें जो क्रिस्टल्स ऊपर आएंगे ऐसे, वो एकदम प्योर NaCl के क्रिस्टल्स होंगे। अब ये जो क्रिस्टल्स है, ओके, ये होते हैं हाइड्रेटेड ओके, तो हमें ये क्रिस्टलाइजेशन के बाद हाइड्रेटेड सॉल्ट्स मिलते हैं। ओके, तो हाइड्रेटेड सॉल्ट्स मतलब इनमें Water एसोसिएटेड होता है इनके साथ। ओके, तो Water इज एसोसिएटेड, ऐसे समझ लेना। ओके, अब कैसे एसोसिएट होता है यही हम लोग को रिएक्शन में मतलब इसमें बताया कि कैसे तीन टाइप के एसोसिएशंस है Water के सॉल्ट्स के साथ। तो पहला वाला एसोसिएशन तो सिंपल सा है, पर देखो आपको इस लेवल पर थोड़ा समझने में दिक्कत आ सकती है, कोऑर्डिनेटेड Water है उसका टाइप। ओके, तो कोऑर्डिनेटेड वाले, ओके, कोऑर्डिनेटेड Water, तो इसका एग्जांपल मैं बता देता हूं, फिर आपको थोड़ा समझने में आसानी हो सकती है। तो यहां पर मैं ऐसे लिख देता हूं C R H two O six, okay, और यहां पर सी एल थ्री। तो टेक्स्ट बुक में कुछ ऐसे दिया है, C R H two O six ऐसा पूरा स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर, इसके ऊपर थ्री प्लस चार्ज, और ये जो हमारे क्लोराइड आयंस है ऐसे तीन क्लोराइड आयंस लिए हुए हैं। ओके, तो इनका मिलन होगा तो क्या होगा, देखो थ्री प्लस थ्री माइनस, तो ये जो C R H two O six square bracket के अंदर वाला टर्म और ये सी एल थ्री, ये मैंने ऐसे लिख दिया इसको। ओके, तो ये एक्चुअल में ये तो कॉम्प्लेक्स है, ओके, मतलब कॉम्प्लेक्स कॉम्पाउंड है, कोऑर्डिनेशन कॉम्पाउंड है ये। इसके बारे में हम लोग अच्छे से समझेंगे, जो हमारा इनऑर्गेनिक के सेकंड लास्ट चैप्टर में हम लोग जाएंगे वो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड वाला ही होगा क्लास 12 का। पर अगर आपने पढ़ा होगा कोऑर्डिनेशन कंपाउंड तो आपको ये समझने में बहुत दिक्कत नहीं होगी। जो नए बच्चे हैं उनको शायद समझने में दिक्कत हो सकती है क्योंकि ये कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में जो Water है ये कोऑर्डिनेटेड है हमारे मेटल आयन के साथ। ओके, तो अब इ-, इतना ही समझ लो कि Water कोऑर्डिनेटेड होता है। कोऑर्डिनेटेड मतलब Water कोऑर्डिनेट बॉन्ड से जुड़ा हुआ होता है, ऐसे समझ लेना। कोऑर्डिनेटेड मतलब कोऑर्डिनेट बॉन्ड से। अब क्या होता है कोऑर्डिनेट बॉन्ड, ये सारी कहानी हम लोग देखेंगे कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स में। ओके, अब दूसरा वाला टाइप जो है इसमें वो है इंटरस्टिशियल वाला। ओके, इंटरस्टिशियल Water. अब इसमें सिंपल सा है, देखो हम लोग ने इंटरस्टिशियल हाइड्राइड्स पढ़े थे, उसमें क्या था कि भाई मेटल का जो लटाइस है उसके अंदर उनके इंटरस्टिशियल स्पेस, मतलब वहाँ उनके इंटरस्टाइसिस में, इंटरस्टाइसिस मतलब जो मेटल का लटाइस है उसके अंदर जो भी छोटे-छोटे जो भी होल्स बच रहे थे या फिर जो भी छोटा-छोटा जगह बच रहा था मेटल के लटाइस के अंदर, उसके मेटल के एटम्स भरने के बाद उस लटाइस में उस छोटे-छोटे जगह में हाइड्रोजन जाके बैठ रहा था, उसी तरह यहाँ पर Water जाके बैठ रहा है, सिंपल। तो इसका एग्जाम्पल देखो ये है, दिया है टेक्स्ट बुक में B A C L two dot two H two O. तो ये जो Water है B A C L two का, ये इंटरस्टिशियल Water है। ओके, B A C L two के जो हमारा लटाइस है उस लटाइस में जो भी छोटी छोटी जगह है उसमें ये Water मॉलिक्यूल जाके छिप गए, बैठ गए। ओके, और तीसरा वाला जो है, यस, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है। ओके, ये है हमारे hydrogen bonded, sorry hydrogen bonded water. Okay, तो इसके ऊपर नीट में क्वेश्चन पूछा गया था। ओके, 2019 में। आप चाहिए तो हम लोग तो वैसे भी करेंगे, पीवाईक्यूज बिल्कुल, तो उसमें आपको समझ में आ ही जाएगा। पर देखो छोटी-छोटी चीज़ों से ही सवाल बनते हैं, और मैंने स्टार्टिंग में आपको एडवाइस किया कि पूरा चैप्टर आपको अच्छे से पढ़ना है, अच्छे से लाइन बाय लाइन, जैसे आप बायो पढ़ते हो वैसे ही इनऑर्गेनिक को पढ़ना है, तो ही आप इनऑर्गेनिक से मार्क्स खींच के लेके आ सकते हो। ओके, क्योंकि इनऑर्गेनिक बहुत वास्ट है, बहुत ज़्यादा पढ़ना पड़ता है, इसीलिए लोग उससे भागते हैं। ओके, तो हमें अगर बहुत अच्छा स्कोर करना है, अच्छा मेडिकल कॉलेज में जाना है, तो आपको 670 680 प्लस लाना तो होगा ही, और उसके लिए इनऑर्गेनिक तो ज़रूरी ही है पढ़ना। ओके, आपके पास स्कोप ही नहीं है कुछ। केम में, Chemistry में आपको वन से वन एटी से, मतलब वन एटी में से वन सिक्सटी, वन सेवेंटी तो लाना ही है, वन सेवेंटी प्लस तो लाना ही है। ओके, ताकि आप आपके अच्छे कॉलेज में जा सको, गवर्नमेंट कॉलेज में। तो ये सारी बातें तो हो गई, वो अलग बात है। अब हाइड्रोजन बॉन्डेड Water पे, पे आते हैं। तो हाइड्रोजन बॉन्डेड Water जो है, इसमें Water हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़ा होगा हमारे सॉल्ट के साथ। यहाँ पर देखो इंटरस्टाइशियल था, ओके, सॉल्ट के साथ, ओके, यहाँ पर कोऑर्डिनेटेड है Water हमारे सॉल्ट के साथ, वहां पर हाइड्रोजन बॉन्डेड है। तो ये देखो, ये वाला एग्जाम्पल आपने बहुत बार सुना होगा, ओके, टेक्स्ट बुक में भी दिया हुआ है, C U S O four dot five H two O. Okay, तो इसमें अब दिखने में ऐसा लगेगा कि यार ये पांचों के पांचों Water मॉलिक्यूल्स हाइड्रोजन बॉन्डेड है शायद, ओके, ये एसोसिएटेड तो है हमारे सॉल्ट के साथ, पर पांचों के पांचों हाइड्रोजन बॉन्डेड नहीं है। क्यों? देखो ये भी कुछ कॉम्प्लेक्स कॉम्पाउंड जैसा ही है। तो ये जो हमारा कॉपर है, ये ऐसे Water मॉलिक्यूल्स, चार Water मॉलिक्यूल्स इसके साथ कोऑर्डिनेटेड है कॉपर के साथ, ओके, तो इस पूरे कॉम्प्लेक्स के ऊपर टू प्लस चार्ज आएगा, ओके, और एस ओ फोर जो है उसके ऊपर टू माइनस चार्ज है, तो दोनों का मिलन होगा तो ये ऐसा हो जाएगा कॉम्प्लेक्स, लिख दिया मैंने, ओके, जैसे यहां पर मैंने बताया था, ओके, थ्री प्लस थ्री माइनस, तो यहां पर टू प्लस और एस ओ फोर के ऊपर टू माइनस, तो दोनों का मिलन होगा तो ऐसे बन जाएगा ये कॉम्पाउंड, ओके, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। तो इस कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में ये, ये बन गया चार Water मॉलिक्यूल्स का एसोसिएशन जो कोऑर्डिनेटेड है, ओके, यहां पर अब बचा हुआ एक ही जो है ना वो ही हाइड्रोजन बॉन्डेड है, ओके, ये वाला ही, ये ही सिर्फ, और यही सवाल पूछा था देखो, तो ट्रिकी सवाल पूछते हैं अक्सर बच्चे, अगर ठीक से पढ़ेंगे नहीं तो वो जवाब नहीं दे पाएंगे, ओके, तो बारीकियों से नहीं पढ़ोगे तो नहीं हो पाएगा, ओके, नहीं जवाब तक पहुंचोगे, ऐसे कुछ कुछ नीट में सवाल बिल्कुल आते हैं, ओके। तो अब ये है हाइड्रोजन बॉन्डेड वाला Water, एक ही Water मॉलिक्यूल इस C U S O four dot five H two O salt में, ओके, बाकी के चार कोऑर्डिनेटेड है। क्लियर हो गई यहां तक बात, ओके। तो Chemical Properties तक तो हो गया। अब उसके आगे एक टॉपिक है बहुत अच्छा सा इंटरेस्टिंग सा, hard and soft water, okay. तो सिंपली अब देखो हार्ड Water क्या होता है आप सभी को पता ही होगा, ओके, जिस Water में हमारे ओके बाइकार्बोनेट्स या फिर क्लोराइड्स या फिर सल्फेट्स होंगे, किसके किसके, ऑफ मैग्नीशियम या फिर कैल्शियम के, ओके, दोनों में से किसी के भी एक के भी होंगे ये सारे सॉल्ट्स, या फिर दोनों के भी होंगे तो भी हमारा पानी बन जाएगा हार्ड, ओके।
और ये सारे अगर नहीं होंगे हमारे पानी में तो हमारा पानी सॉफ्ट Water है। बात समझ में आ गई? ओके, सॉफ्ट Water का मतलब ये नहीं कि प्योर Water है वो, उस Water में हमारे मैग्नीशियम या फिर कैल्शियम के बाइकार्बोनेट, क्लोराइड या फिर सल्फेट्स नहीं होंगे तो वो सॉफ्ट Water है। बच्चे अक्सर इसमें थोड़ा सा मार खा सकते हैं। सॉफ्ट Water सुन के ऐसा लगेगा उनको टेक्स्ट बुक में डेफिनेशन पढ़ के कि भाई साहब मतलब वो भूल जाएंगे गलती से कि भाई सॉफ्ट Water ये नहीं है, वो होता है सॉफ्ट Water. ऐसा नहीं कि प्योर Water सॉफ्ट Water बोला जाता है। क्लियर हो गई बात? तो सॉफ्ट Water दिख गया पीने लग गए, ऐसा तो होगा नहीं, पर फिर भी मजाक कर रहा था मैं। तो चलो, तो ये जो हार्ड और सॉफ्ट Water का जो कॉन्सेप्ट है इसमें हम लोग क्या सीखेंगे, सिर्फ Water को हार्ड से सॉफ्ट कैसे बनाना है, सिंपल। तो हार्डनेस जो है Water की वो दो टाइप की है, टेम्पररी हार्डनेस, परमानेंट हार्डनेस आपने पढ़ा होगा। तो टेम्पररी हार्डनेस में सिर्फ और सिर्फ मैग्नीशियम या फिर कैल्शियम के, मैं यहाँ पर अलग से करता हूं, मैग्नीशियम या फिर कैल्शियम के ओके बाइकार्बोनेट सॉल्ट अगर प्रेजेंट रहेगा पानी में तो वो टेम्पररी हार्डनेस है। और अगर मैग्नीशियम या फिर कैल्शियम के ओके ये क्लोराइड्स या फिर सल्फेट्स रहेंगे ओके पानी में तो फिर वो परमानेंट हार्डनेस है पानी का। तो जब अपने को समझ में आएगा कि बाबा पानी टेम्पररीली हार्ड है तो हम लोग उसको दो अलग मेथड से सॉफ्ट बनाते हैं, सिंपली बॉइलिंग करके और क्लार्क्स मेथड को यूज करके। वो सिंपल सिंपल सी मेथड है। बॉइलिंग में हम लोग बॉयल करेंगे तो जो हमारे मैग्नीशियम अपना जो बाइकार्बोनेट है या फिर कैल्शियम बाइकार्बोनेट है, तो मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट बन जाता है magnesium hydroxide, okay calcium bicarbonate बन जाता है कैल्शियम कार्बोनेट, और फिर ये इनसोल्युबल सॉल्ट्स है। ओके, पहले तो ये मैग्नीशियम और कैल्शियम के जो बाइकार्बोनेट थे सोल्यूबल थे पानी में, इसलिए हम लोग को दिख नहीं पा रहे थे। हम लोग ने उनको ही तो खोद के निकाला बाहर, किनको, इन सॉल्ट्स को ही। पर सॉल्ट्स को कैसे निकाला हम लोग ने, इस मैग्नीशियम और कैल्शियम को हम लोग ने हटा दिया। कैसे हटाया, उसके कार्बोनेट्स में से मैग्नीशियम और कैल्शियम को उठा के उसके हाइड्रोक्साइड में बना दिया। ओके, तो हाइड्रोक्साइड तो इनसोल्यूबल है तो उसको हम लोग ने निकाल दिया, मतलब मैग्नीशियम कैल्शियम निकल गए। मैग्नीशियम कैल्शियम निकल गए तो बस बात खत्म, अपना Water सॉफ्ट बन गया। क्लियर हो गई बात, क्योंकि मैग्नीशियम और कैल्शियम के ये सॉल्ट अब नहीं बच गया, नहीं बचा है अब। क्लियर। वैसे क्लार्क मेथड में भी हम लोग सिर्फ लाइम डालते हैं, कैल्शियम ऑक्साइड, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड डालते हैं और सेम प्रोसेस होता है। ओके, उनमें भी same magnesium bicarbonate magnesium hydroxide बन के निकल जाता है, कैल्शियम बाइकार्बोनेट जो है वो कैल्शियम कार्बोनेट बन के जाता है। ऐसे सिंपल सिंपल से टेम्पररी हार्डनेस में है, वैसे ही परमानेंट हार्डनेस में भी चार मेथड्स है। ओके, तो उसमें से मैं आपको पढ़ाऊंगा सिंथेटिक वाला, ओके, सिंथेटिक रेजिन्स वाला। बाकी के सब में जैसे मैंने बताया टेम्पररी हार्डनेस में भी सिंपल सिंपल से रिएक्शंस दिए हुए, समझाया गया अच्छे से, टेम्पररी हार्डनेस में भी और परमानेंट हार्डनेस में भी। जो सिंथेटिक रेजिन्स वाला मेथड है, ओके, उसमें थोड़ा सा आपको शायद लग सकता है कि यार कुछ समझ में नहीं आ रहा होगा या फिर कुछ दिक्कत हो रही हो, उसमें सारे रिएक्शंस दिए नहीं हुए। तो अब सिंथेटिक रेजिन मेथड में हम लोग क्या करते हैं, हार्ड Water को सॉफ्ट Water करते हैं। ओके, अब ये वाले मेथड में हम लोग सबसे पहले देखेंगे, मतलब सबसे ये कटायन एक्सचेंज रेजिन्स यूज करते हैं हम लोग, ओके, इस मेथड में Water को सॉफ्ट बनाने के लिए। अब कटायन एक्सचेंज रेजिन्स होते क्या है भाई, वो रेजिन है। अब रेजिन आपको समझ में आ गया होगा, ओके, रेजिनस सब्सटेंस होते हैं जो एकदम ऐसे रबर जैसे होते हैं थोड़े से, ओके, पर मतलब इतने भी ऐसे हार्ड नहीं होंगे, स्टिफ नहीं होंगे, थोड़े से रबर जैसे होंगे, ओके, एकदम ऐसे बिलबिली टाइप हो सकते हैं। तो अब ये रेजिन्स, कटायन एक्सचेंज रेजिन्स, ये रेजिन्स होते हैं एक्चुअल में लार्ज मॉलिक्यूल्स, ओके, जिनमें SO3H ग्रुप है, कटायन एक्सचेंज रेजिन्स जिनका हम लोग इस्तेमाल करते हैं ना, ये लार्ज मॉलिक्यूल्स है जिनमें SO3H ग्रुप है। अब ये जो है इनसोल्यूबल भी है, ओके, तो ऐसा नहीं है सोल्यूबल तो होना नहीं चाहिए, नहीं तो पानी डालेंगे तो सोल्यूबलाइज हो जाएगा, तो फिर पानी को सॉफ्ट कौन बनाएगा, करेक्ट, सिंपल सा लॉजिक है, तो ऐसे ही याद रखना है। तो अब इनको क्या करते हैं हम लोग, देखो फिर इसको मैं अगर ऐसा लिख दूं, ओके, लार्ज ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल है, ओके, सॉरी ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स बोल दिया, लिखने नहीं भूल गया, तो ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल कंटेनिंग SO3H है, तो ये जो हमारे कटायन एक्सचेंज रेजिन्स है वो कुछ ऐसे है RSO3H, ओके, तो ये जो आर वाला पार्ट है, ओके, ये अनायनिक है, अनायनिक नेगेटिवली चार्ज्ड, ओके। तो हम लोग क्या करते हैं, हमें ये RSO3H नहीं चाहिए, हमें, हमें चाहिए सोडियम इसके जगह पर, ओके, क्योंकि देखो होता क्या है, देखो आगे आगे बताता हूं मैं। तो हमें पहले सोडियम चाहिए, बता देता हूं मैं आपको। तो सोडियम चाहिए तो हम लोग इसको हटा देते हैं, तो इसको हटाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग NaCl के साथ ट्रीट करते हैं हमारे कटायन एक्सचेंज रेजिन को। तो क्या होता है, यहाँ पर Na आ जाता है और ये SO3 निकल जाता है, ओके, तो यहाँ पर RNA बन जाएगा कुछ ऐसे। तो Na तो हमारा पॉजिटिवली चार्ज है, ओके, तो मैं बस यहाँ पर लिख देता हूँ ऐसे R minus Na plus, okay, तो अनायनिक है हमारा आर ग्रुप। आगे सब आगे बात समझ में। अब इस अनायनिक R minus Na plus यही हमें हेल्प करेगा हमारे Water को सॉफ्ट बनाने में, क्योंकि सॉफ्ट बनाना मतलब क्या करना है, हमें बस मैग्नीशियम और कैल्शियम के आयंस को कैसे भी करके निकाल देना है पानी से। अब कैसे निकालेंगे वो, ये देखो ये Na प्लस दिख रहा है आपको, इसी से एक्सचेंज करवाएंगे हम लोग। तो पानी जब जाएगा रेजिन के अंदर, ओके, तो ये आप हायर स्टैंडर्ड्स में पढ़ सकते हो, हायर स्टैंडर्ड में आप एक्सपेरिमेंट भी करोगे तो भी समझ में आ जाएगा। क्योंकि फिलहाल तो आपको ये समझना है कैसे रेजिन का ऐसा कॉलम रहेगा शायद, ओके, मोस्टली कॉलम ही रहते हैं, उसमें पानी डाल दिया तो वो पानी जब जाएगा तब उसमें जो मैग्नीशियम या फिर कैल्शियम आयंस है, ओके, ओके, वो हमारे Na प्लस आयंस के साथ, ओके, ये मैग्नीशियम या फिर कैल्शियम के जो आयंस है ये हमारे Na प्लस आयंस के साथ रिप्लेस होंगे, ओके, इनके जगह पर Mg प्लस या फिर Ca2 प्लस चिपक जाएंगे आर के साथ, ये आर के साथ। तो होगा क्या, देखो रिएक्शन बता देता हूं मैं आपको। ये, ये जो हमारा RNA है, ओके, तो मैं मैग्नीशियम या फिर कैल्शियम को ऐसे M2 प्लस से डिनोट कर देता हूं, राइट, उनके ऊपर 2 प्लस चार्ज है। तो ये क्या करेंगे, ये आर के साथ जुड़ेंगे। अब देखो आर अनायनिक है, मैंने बोला था एक माइनस चार्ज है इसके ऊपर, तो सिंपल सी बात है, बेचारे को दो माइनस चार्जेस लेने पड़ेंगे, ओके, मतलब दो माइनस चार्जेस क्रिएट करने पड़ेंगे, तभी ये दो प्लस चार्जेस के साथ मिलन हो पाएगा इसका। तो दो माइनस चार्ज, इसीलिए मैं दो आर ले रहा हूँ, ओके, तो टू आर माइनस और एम टू प्लस, ओके, क्या बनेगा आर टू एम। आगे बात समझ में, तो ये ऐसे आर टू एम बनेगा। ओके, और फिर ये आर टू एम हो गया, फिर बचा क्या, एन ए प्लस। ओके, इसके जगह पर आ रहा है ना ये एन ए प्लस था ये। ओके, मतलब यहाँ पर एन ए प्लस की जगह पर एम जी टू प्लस या फिर सी ए टू प्लस आ रहा है, तो एन ए प्लस तो बेचारा ऐसे ही बाहर निकल जाएगा। तो देखो एक्सचेंज होगा इन दोनों के बीच में, ये यहाँ पर आ गया और ये बाहर निकल गया एन ए प्लस। ओके, अब कितने निकलेंगे, दो एन ए है तो दो एन ए प्लस निकलेंगे भाई साहब। हो गई सिंपल सी रिएक्शन। आगे बात समझ में, आर टू एम ओके और दो एन ए प्लस। तो अब ये होने के बाद अपने Water का क्या हो गया, अपने Water में से कैल्शियम या फिर मैग्नीशियम आयंस, जिनको मैंने एम से डिनोट किया है, वो अब रेजिन में चिपक गए, पानी में नहीं है। पानी क्या हो गया, क्या हो गया, सॉफ्ट हो गया, राइट। तो अब हमारा पानी यहां पर तो बन गया सॉफ्ट इस स्टेप में ही। ओके, ये वाले के बाद ये हम लोग ने जो स्टेप की, इसमें हम लोग ने हमारा हार्ड Water डाल दिया, तो हमें क्या मिला, हमें मिला यहां पर सॉफ्ट Water जो हमें चाहिए था। बात सिंपल सी, खत्म। ओके, तो ये यहां से हार्ड Water डालने के बाद जो रिएक्शन हो रही है वो यहां पर मैंने दिखा दी। ओके, ये वाली। अब सिंपल सी बात है, अब हमारा तो भाई जो कटायन एक्सचेंज रेजिन है वो तो आर टू एम बन गया, यहाँ पर सब कैल्शियम मैग्नीशियम आयंस बैठ गए, हमें तो यूज भी करना है उसे और एक बार। तो हम लोग क्या करेंगे, इस आर टू एम को किसी भी तरह से हमें चाहिए कि भाई ये आर टू एम फिर से आर एन ए बन जाए। ओके, तो ये आर टू एम ओके फिर से आर एन ए कैसे बन सकता है, तो इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग एक्वियस एन ए सी एल solution के साथ इसको ट्रीट कर देंगे। ओके, तो क्या होगा, यहां पर फिर से उल्टा रिएक्शन हो जाएगा, मतलब यहां पर क्या होगा, Na जाएगा अब M के जगह पर। ओके, तो सिंपल सी बात है, अब मैं इसको रिएक्शन के फॉर्म में लिख दूं। ओके, उल्टी रिएक्शन लिख रहा हूं मैं। Okay, R two M plus N A C L aqueous वाला। ओके, तो ये Na जाएगा इस M के जगह पर, तो भाई साहब हमारे पास तो दो आर है, तो दो आर माइनस है, तो हमें दो Na प्लस लगेंगे। तो देखो दो Na प्लस, ओके, तो ये हो गया हमारा आर एन ए। ओके, कितने हो गए, दो, दो आर एन ए। ओके, ये वाला छोड़ दो यहाँ पर, तो आर दो आर दो एन ए, अब बचा कितने, दो सी एल और एक एम। और जाहिर सी बात है ना, हमारा एम टू प्लस है, तो टू प्लस के लिए टू माइनस सी एल माइनस, मतलब टू माइनस चार्जेस है, तो देखो two C L minus two minus charges दे रहे, तो एम सी एल टू हो गई बात खत्म। ओके, तो हमारा क्या हो गया फिर से, ओके, हम लोग ने हमारे आर टू एम जो हमारा कटायन एक्सचेंज रेजिन था, जो अब यूज नहीं हो सकता था, उसको हम लोग ने फिर से रीजनरेट किया ऐसे आर एन ए। अब फिर से हम लोग क्या करेंगे, फिर से हम लोग हार्ड Water डालेंगे, फिर से हम लोग सॉफ्ट बनाएंगे, ऐसे ही चलता रहेगा प्रोसेस। आगे बात समझ में कैसे हम लोग कटायन एक्सचेंज रेजिन्स का इस्तेमाल करके सॉफ्ट Water बनाते हैं। अब देखो अगला वाला है सिंथेटिक रेजिन्स मेथड में ही हम लोग को एक और, एक और चीज, एक और छोटा कॉन्सेप्ट भी है, ओके, अच्छा सा है वो भी, प्योर डीमिनरलाइज्ड Water हम लोग कैसे बनाएं, ओके, या फिर डीमिनरलाइज की जगह पर आप डीआयोनाइज भी बोल सकते हो। ओके, अब डीमिनरलाइज मतलब समझ में आ रहा होगा आपको कि मिनरल्स जो भी है हमारे, जो सोल्यूबल है, ओके, तो सोल्यूबल मिनरल सॉल्ट्स जो है ओके, इनसे फ्री Water जो रहेगा वो है हमारा प्योर डीमिनरलाइज्ड Water. ओके, तो इसको मैंने डीआयोनाइज भी क्यों बोला? अब देखो मिनरल सॉल्ट जो सोल्यूबल है, ओके, तो वो मिनरल सॉल्ट जब पानी में सोल्यूबल होते हैं तो वो आयन ही बनाएंगे। अब इनसे फ्री बात कर रहे हैं ना हम लोग, तो फिर आयन फ्री रहेगा, तो डी आयोनाइज्ड, जिसमें से हम लोग ने आयन निकाले, फ्री आयन फ्री करना है तो मतलब क्या कर रहे हैं हम लोग, आयंस को निकाल रहे हैं तो डी आयोनाइज कर रहे हैं, क्लियर? तो इसलिए डी आयोनाइज्ड। अब कैसे करते हैं इनको, जो हम लोग ने कटायन एक्सचेंज रेजिन में पढ़ा ना, सेम लॉजिक हम लोग अप्लाई करने वाले। ओके, तो इसलिए मैंने पहले वो भी पढ़ा दिया ताकि वो भी थोड़ा सा समझने में टेढ़ी चीज थी। अब ये भी देखो, ये भी एकदम सिंपली समझ में आ जाएगा आपको। ओके, तो पहले हम लोग क्या करेंगे, पानी को हम लोग कटायन एक्सचेंज रेजिन से पास करेंगे, फिर अनायन एक्सचेंज रेजिन से पास करेंगे। कटायन से, क्योंकि हम लोग को पहले कटायन निकालने, देखो मिनरलाइज्ड जो हमारा Water रहेगा उसमें तो ये मिनरल सॉल्ट सोल्यूबल है ना, तो पॉजिटिवली चार्ज सॉल्ट में positively charge part, negatively charge part दोनों भी है, तो वो पॉजिटिवली चार्ज कटायंस भी रहेंगे, नेगेटिवली चार्ज अनायंस भी रहेंगे। ओके, मतलब नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल्स भी रहेंगे, अनायंस, कटायंस भी रहेंगे, अनायंस भी रहेंगे, दोनों को भी निकालना है। इसलिए हम लोग पहले कटायन एक्सचेंज रेजिन से उस पानी को पास करवाएंगे, बाद में अनायन वाले से, ताकि कटायन अनायन दोनों भी निकल जाए। पर इंटरेस्टिंग बात भी हो रही है, देखो बताता हूँ मैं, देखो आपको। तो पहले हम लोग इसको कटायन एक्सचेंज रेजिन से निकाल रहे हैं। कटायन एक्सचेंज रेजिन हमारा है हाइड्रोजन वाला, मतलब ऐसा आर एच। ओके, तो इसमें आर रहेगा माइनस एच प्लस, ऐसे वाला जो हमारा आर वाला पार्ट है वो माइनस रहेगा, एच वाला पार्ट प्लस। फिर कटायन एक्सचेंज से हम लोग अनायन एक्सचेंज में भेजेंगे पानी को। ओके, तो अनायन एक्सचेंज वाला भी क्या होगा, simply R O H type वाला होगा, तो आर जो है हमारा ये प्लस होगा, यहाँ पर ओ एच माइनस वाला होगा। ओके, तो देखो इस एच प्लस के साथ हमारे कटायंस एक्सचेंज होंगे। कौन से कौन से हो सकते हैं, एन ए प्लस हो सकता है भाई, एम जी टू प्लस हो सकता है जो हम लोग के Water को हार्ड बना रहा है, ओके, सी ए टू प्लस भी हो सकता है। ओके, तो ये सारे कटायन एक्सचेंज होंगे, ओके, हमारे एच प्लस के साथ, तो एच प्लस निकल जाएगा, ये सारे कटायन में से कौन सा भी कटायन होगा हमारे रेजिन में ये चिपक जाएंगे, तो हमारा पानी कटायन फ्री हो जाएगा। वैसे ही कटायन फ्री पानी, ओके, अनायन फ्री कैसे होगा, तो यहाँ पर ये जो ओ एच माइनस आयंस है ये सी एल माइनस को रिप्लेस कर सकते हैं, एस ओ फोर टू माइनस को कर सकते हैं, बाइकार्बोनेट को कर सकते हैं, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। ओके, यहाँ पर भी एक्सेट्रा एक्सेट्रा कटायन जो होंगे उनको एक्सचेंज कर सकते हैं हम लोग। बाकी के भी कटायंस कुछ जो अगर पानी में होंगे वो भी एक्सचेंज हो जाएंगे। तो यहाँ पर एक्सचेंज कैसे होगा, अब सेम जो रिएक्शन वहां पर देखा था हम लोग ने, सेम तरीके से यहाँ पर भी होगा। तो देखो जब आर एच है, ओके, सपोज मैं अब एम जी टू प्लस या फिर सी ए टू प्लस की बात कर रहा हूँ, ओके, तो फिर मैं क्या बोलूंगा, यहाँ पर एम टू प्लस आयन है भाई साहब मेरे पास, तो एम टू प्लस आयन are के साथ जब जुड़ेंगे तब कैसे जुड़ पाएंगे वो, ओके, are to M बनेगा, राइट, क्योंकि दो माइनस है ना, माइनस वाला है आर हमारा यहाँ पर, ओके, तो दो माइनस दो प्लस, तो क्या हो गया are to M, और फिर बचा क्या हमारा एच, तो यहां पर ये जाने के बाद दो एच प्लस, अब देखो बात यह है कि जब हमारा कटायन एक्सचेंज रेजिन से पानी निकलेगा तो पानी में H प्लस आयंस भी होंगे, ये मुझे इंटरेस्टिंग बात आपको बतानी थी। ओके, तो अब जब H प्लस आयन है, अब अपना पानी क्या है, अब एसिडिक है, ये भूलना नहीं है। ओके, तो ऐसे कॉन्सेप्ट को चिपके रहना है। जब कटायन एक्सचेंज एक्सचेंज रेजिन से पानी निकलेगा तब एसिडिक होता है पानी। पूछ सकते हैं एग्जाम में भाई, क्यों नहीं पूछ सकते। ओके, देख सकते हैं, आपको टेस्ट कर सकते हैं कितना आपका कॉन्सेप्ट स्ट्रांग है। अब ये एसिडिक Water हम लोग क्या करते हैं, अनायन एक्सचेंज रेजिन में भेजते हैं। तो अब इस एसिडिक Water में बिल्कुल अनायंस भी है, तो अनायंस कैसे निकलेंगे, देखो R plus O H minus ऐसे वाला हमारा रेजिन है। ओके, तो R plus O H minus में अब मैं ऐसे अनायंस की बात कर रहा हूँ, सपोज मैं सल्फेट और क्लोराइड, सल्फेट की बात कर रहा हूँ, सल्फेट की। ओके, तो रिएक्शन लिखना बड़ी बात नहीं है, अब आपको समझ में आएगा कैसे रिएक्शन लिखनी है। तो सल्फेट ले रहा हूं मैं, तो मैं एक्स टू माइनस वाला ले रहा हूं सपोज। ओके, सल्फेट वाला है टू माइनस वाला, तो मैंने एक्स टू माइनस वाला लिया। अब इसमें यहां पर टू माइनस है, अपना बेचारा आर के ऊपर प्लस वन है, तो बेचारे के पास दो प्लस चाहिए, राइट। तो are to x बनेगा यहाँ पर। ओके, तो हमारे अनायन एक्सचेंज रेजिन में आप एक्स चिपक गए तो are to x बन गया। ओके, और अब ये दो ओ एच माइनस निकल गए बेचारे बाहर। तो ये देखना, जब हमारे एसिडिक Water में H प्लस आयंस है, उसी तरह से हमारे जो एसिडिक Water हम लोग ने पास करवाया, ओके, अनायन एक्सचेंज रेजिन से, वो दो ओ एच माइनस आयंस भी निकल गए। ओके, तो अब जब मैं ऐसे सॉल्ट्स की बात कर रहा हूँ, अब देखो एम टू प्लस की बात कर रहा हूँ, तो वो अनायन भी एक्स टू माइनस वाला ही चिपकेगा ना उसके साथ, तो इसलिए मैंने सेम वाला लिया। अगर आप एम प्लस की बात कर रहे हो तो आप एक्स माइनस ले लो, तो आप यहाँ पर एक ही एच प्लस आयन बाहर जाएगा, यहाँ पर एक ही ओ एच माइनस आयन बाहर जाएगा। सिंपल सी बात है, यहाँ पर एम प्लस यहाँ पर चिपक, चिपक जाएगा, ये तो बेचारा आर माइनस ही है, तो आर माइनस एम प्लस हो गई बात इनकी एक साथ। ओके, तो एच प्लस निकलेगा बाहर एक, तो यहाँ पर एक एच प्लस, यहाँ पर एक ओ एच माइनस, तो क्या होगा अब इस केस में तो दो एच प्लस दो एच माइनस निकल रहे हैं, वो वाले केस में एक एच प्लस एक माइनस एक ओ एच माइनस। बात ये है सिंपली कि जितने भी एच प्लस निकलेंगे उतने ही ओ एच माइनस निकलेंगे जब ओके अनायन एक्सचेंज रेजिन से हम लोग भेजेंगे, और यही H plus O H minus एक दूसरे को न्यूट्रलाइज करेंगे, और क्या होगा, पानी तो बनेगा, यहाँ पर दो Water मॉलिक्यूल्स बन रहे। ओके, तो हमारा Water अब एसिडिक नहीं रहा, ओके, ना ही वो बेसिक बन गया, अब तो वो न्यूट्रल बन गया। तो भाई चलो, मतलब बन गया अपना प्योर Water बन गया, मतलब एसिडिक बेसिक ऐसा कुछ नहीं, न्यूट्रल पानी बन गया अपना। आगे बात समझ में। अब ये सब करने के बाद फिर से वही चीज, हमारा जो कटायन एक्सचेंज रेजिन है या फिर जो हमारा अनायन एक्सचेंज रेजिन है, देखो उसकी क्या हालत हो गई है, बेचारा चिपक गया है कटायंस के साथ। यहाँ पर हमारा अनायन एक्सचेंज रेजिन था, उसकी क्या हालत हो गई, अनायंस के साथ चिपक गया बेचारा। इनको रीजनरेट कैसे करवाएंगे हम लोग, सिंपली इसको हम लोग डाइल्यूट एसिड के साथ ट्रीट करेंगे। ओके, कटायन एक्सचेंज वाले को, रेजिन्स को, तो डाइल्यूट एसिड के साथ मतलब मैं एचसीएल के साथ ट्रीट कर रहा हूँ सपोज। चलो तो क्या हो जाएगा, देखो ये आर के पास एच चले जाएंगे, तो दो आर है तो दो एच चले जाएंगे बेचारे के पास, तो देखो दो आर एच बन गए। ओके, और फिर ये एम सी एल टू उसी तरह से हमारा जो आर टू एक्स रहेगा उसको हम लोग डाइल्यूट एल्कली से ट्रीट करेंगे इसको, तो मैं एन ए ओ एच ले लेता हूँ। ओके, तो यहाँ पर एन ए ओ एच के साथ क्या होगा भाई साहब, देखो आर अब ओ एच के साथ जुड़ेंगे तो दो आर है तो दो ओ एच के साथ जुड़ेंगे वो। ओके, क्योंकि आर देखो हमारा माइनस ही है हमेशा। ओके, देखो आर यहाँ पर, सॉरी आर प्लस है, सॉरी, ओके, इसके साथ जब जुड़ेगा तब आर प्लस ही है, आर ओ एच में अपना आर प्लस ही है, तो एक प्लस है तो दो प्लस है तो दो माइनस लगेंगे इसको भी, राइट, तो दो ओ एच लगेंगे, राइट, तो दो आर ओके ओ एच, आगे बात समझ में, टू आर और टू ओ एच तो टू आर ओ एच, और फिर बचा क्या, ये एक एक्स दो एन ई, ओके, तो एन ए टू एक्स बनेगा, ओके, क्योंकि एक्स के ऊपर तो टू माइनस चार्ज है ना, तो N A two S O four ऐसा। आगे बात समझ में, तो ये है दो रिएक्शंस जिसमें हम लोग रीजनरेट कर रहे हैं हमारे कटायन एक्सचेंज रेजिन को और अनायन एक्सचेंज रेजिन को। क्लियर हो गई बात, कैसे हम लोग ने प्योर डीमिनरलाइज्ड Water बना दिया। ओके, तो यहाँ पर देखो अब H टू ओ टू पे आ गए हम लोग, Water का तो हो गया। अब इसके मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन भी काफी सिंपल सिंपल से है। ओके, फिजिकल प्रॉपर्टीज भी छोटी छोटी सी है। ओके, अब स्ट्रक्चर वगैरह तो इसका नॉन प्लेनर स्ट्रक्चर है, डायहेड्रल एंगल वगैरह याद रख लेना, सॉलिड और गैस फेज में अलग अलग थोड़ा सा होता है एंगल, ओके, वो याद रख लेना। स्टोरेज में बहुत सी इंटरेस्टिंग चीजें भी दी हुई है स्टोरेज में भी, वो भी आपको पढ़ के समझ में आ जाएगी, और यूजेस भी बहुत अच्छे अच्छे यूजेस है। आपका दिमाग अगर थोड़ा सा हिल सकता है, थोड़ी सी आपको दिक्कत आ सकती है, तो वो है Chemical Properties में, थोड़ी नहीं शायद बहुत आ सकती है। तो मैं इसी को अब देखो, बच्चों को क्या लगता है मालूम है कि ये जो इनऑर्गेनिक के रिएक्शंस है ना, इनके, इनको देख के इनसे भाग जाओ। ओके, जो सिंपल सिंपल से दिख रहे हैं वही, वही याद कर लो, बाकी से भाग जाओ। गलत है, गलत है, गलत है भाई। ये जो रिएक्शंस है देखो मैं आपके लिए कितना सिंपल बना देता हूँ, मतलब मैं नहीं बना रहा हूँ, टेक्स्ट बुक नहीं बनाया आपके लिए सिंपल, बस एनसीईआरटी में वो सब जगह पर इतना एक्सप्लेन नहीं कर सकते। ओके, क्योंकि वो तो ऐसे कंसिडर करते कि भाई साहब आप ये चैप्टर पढ़ने से पहले पहला वाला चैप्टर तो पढ़ चुके होंगे, वो थोड़ी जानते कि आप डायरेक्टली इस चैप्टर पर जंप कर रहे हो। ओके, तो सीक्वेंस ही लिखी गई है हमारे एनसीईआरटी की किताब बहुत अच्छे से, तो इसलिए उनकी भी गलती है नहीं, पर मैं आपको समझा देता हूँ। यहाँ पर आपने रेडॉक्स रिएक्शन पढ़ा होगा तो आपको ये समझ आ जाएगा, आपने अगर थोड़ा दिमाग को थोड़ा सा यूज किया तो और थोड़ा सा मतलब अच्छे से यूज किया तो आपको समझ में आ ही जाएगा। अगर नहीं समझ में आ रहा है तो कोई दिक्कत नहीं, मैं समझा दूंगा आपको। यहाँ पर देखना ध्यान से। अब ये जो रिएक्शंस है, ओके, इनको बिल्कुल याद करने की जरूरत नहीं है। कुछ कौन सी चीजें याद करनी है, सिंपल, जिसे हम लोग कोई भी रिएक्शन में करते, कौन से रिएक्टेंट्स है और कौन से प्रोडक्ट्स बन रहे, इतनी ही याद करनी, बाकी का सब अपने आप बन जाएगा। देखो मैं दिखा देता हूँ आपको। ओके, तो यहाँ पर अब ये जो पहला वाला ही देखते हैं हम लोग। ओके, तो रिएक्शन देखने से पहले Chemical Properties के बारे में बता देता हूं मैं, आप H टू ओ टू का आपको समझ में आ जाएगा। देखो ये एकदम डुअल नेचर की तरह बिहेव करता है, ऑक्सीडाइज भी कर सकता है, रिड्यूस भी कर सकता है, दोनों की तरह बिहेव करता है, ऑक्सीडाइजिंग रिड्यूसिंग एजेंट। और एसिडिक और बेसिक मीडियम में भी, मतलब एसिडिक और अल्कलाइन मीडियम में भी, दोनों भी मीडियम में इसका ऑक्सीडाइजिंग नेचर ये शो करता है और रिड्यूसिंग नेचर भी शो करता है। गजब की बात है, इंटरेस्टिंग है, इसलिए मैंने बोला अच्छा केमिकल मॉलिक्यूल है ये। ओके, इसको इस्तेमाल हम लोग कर सकते हैं अच्छे से। तो अब ऑक्सीडाइजिंग एक्शन इसका देखते हैं हम लोग पहले एसिडिक मीडियम में। ओके, तो देखो इसको समझने के लिए ये रिएक्शन जो दिया है इसको मैं समझा देता हूँ आपको, ताकि आपको ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगा कि रिएक्शन को याद कैसे करना है या फिर रिएक्शन को समझना कैसे। ओके, और क्या क्या चीजें याद रखनी है। तो सिंपली ऑक्सीडाइजिंग एक्शन है ना, तो H2O2 ऑक्सीडाइज करेगा, सिंपल सी बात है। तो यहाँ पर देखो H2O2 दिख रहा है, अब किसको ऑक्सीडाइज कर रहा है, इसको ऑक्सीडाइज कर रहा है, याद रखना Fe2+ को। और वो दिख भी जाएगा आपको, देखो Fe2+ को उसने Fe3+ में ऑक्सीडाइज कर दिया। देखो टू प्लस ऑक्सीडेशन स्टेट है इसका, थ्री प्लस में चला गया। ओके, तो प्लस टू से प्लस थ्री में जा रहा है। ओके, ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। क्लियर हो गई बात? ओके, तो ऑक्सीडेशन इसका हो रहा है, ये ऑक्सीडाइज इसको कर रहा है। अब ऑक्सीडेशन जब ये करेगा, हमें पता है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स क्या होते हैं, खुद होते हैं रिड्यूस। अगर पता नहीं होगा तो याद रखना अभी, तो खुद रिड्यूस होंगे तब दूसरे को ऑक्सीडाइज कर पाएंगे। ओके, तो वैसे ही तो यहां पर H2O2 किसमें रिड्यूस हो रहा है, Water में रिड्यूस हो रहा है। कैसे याद रखोगे आप? ओके, इसके लिए भी सिंपल सा चीज हम लोग ने पढ़ चुके हैं ऑलरेडी रिडॉक्स रिएक्शन वाले चैप्टर में, अगर आपने पढ़ा होगा। डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन का पहला ही एग्जांपल है ये ऑलमोस्ट। ओके, उसमें हम लोग ने पढ़ा है कि देखो ये जो H2O2 होता है हमारा, ओके, ये डिस्प्रपोर्शनेट होता है Water में और ऑक्सीजन में। डिस्प्रपोर्शनेट होता है मतलब देखो यहाँ पर ऑक्सीजन के ऊपर minus one, okay, minus one जो चार्ज है, माइनस वन ऑक्सीडेशन स्टेट जो है, देखो यहाँ पर प्लस माइनस टू हो जाता है और यहाँ पर जीरो, तो माइनस वन से माइनस टू हो जाता है ऑक्सीजन, दिख रहा है आपको? ओके, तो माइनस वन से माइनस टू पीछे जा रहा है, रिडक्शन हो रहा है। ओके, सिमिलरली ऑक्सीडेशन भी हो रहा है, देखो माइनस वन से जीरो, माइनस वन से जीरो आगे, तो ऑक्सीडेशन भी हो रहा है, रिडक्शन भी हो रहा है, तो इसलिए हम लोग बोलते हैं डिस्प्रपोर्शनेट हो रहा है हमारा H2O2 ऐसे। तो देखो रिड्यूस हो रहा है H2O2 किसमें हो रहा है, Water में हो रहा है, क्योंकि देखो सिंपल सी चीज है, H2O2 में ऑक्सीजन माइनस वन स्टेट में होता है। ओके, तो वो रिड्यूस होने के लिए उसका उसका ऑक्सीडेशन नंबर कम करवाना पड़ेगा। कम किसमें हो सकता है, सिर्फ Water में हो सकता है, क्योंकि Water में ही माइनस टू होता है ऑक्सीडेशन का ऑक्सीडेशन स्टेट, राइट, ऑक्सीजन का। तो इसीलिए माइनस टू पाने के लिए वो Water में बदल जाता है। ओके, तो इनकेस एग्जाम में भूल भी गए तो भी देखो वेब बना के रखना है दिमाग में। मैंने ये चीज़ बता भी दी थी आपको पहले भी, किसी चैप्टर में हम लोग पढ़ रहे थे इनऑर्गेनिक में, कि मैं तो खुद एक्चुअली वेब बनाता हूँ दिमाग में चीज़ों का, ताकि मैं अगर भूल भी गया इनकेस तो भी मैं याद कर सकता हूँ, मतलब याद आ जाएगा मुझे। ओके, तो वैसे ही अब देखो याद रखना है आपको, अब ये सारे रिएक्शन जो हम लोग देखेंगे इसमें हमारा H2O2 होता है रिड्यूस Water में, दिमाग में चिपका के रखना। ओके, रिडक्शन H2O2 का Water में ही होगा। ओके, जो भी रिएक्शन में H2O2 रिड्यूस हो रहा है उनमें, तो ऑक्सीडाइजिंग वाले रिएक्शंस में H2O2 रिड्यूस होगा, तो ऑक्सीडाइजिंग वाले रिएक्शंस में okay okay H2O2 water में ही बदलेगा। ओके, भले वो मीडियम एसिडिक हो या फिर बेसिक हो, उससे हमें कोई लेना देना नहीं, हमारा H2O2 बनेगा Water, खत्म। ओके, क्लियर हो गई बात, ये दिमाग में चिपक गई, एसिडिक या फिर बेसिक कुछ भी हो। अब वैसे ही बाकी के तो डिपेंड करेंगे, अब बाकी का अपना रिएजेंट क्या है, तो Fe2+ है तो Fe3+ में ऑक्सीडाइज हो रहा है, तो देखो ये बस ये दो चीजें याद रखनी है हमें इस रिएक्शन में, बाकी तो आप पूरा रिएक्शन जैसे दिख रहा है ना आपको डिट्टो कोएफिशिएंट के साथ, मतलब स्टोइशियोमेट्री एकदम परफेक्टली बैलेंस करके आप लिख दोगे। कैसे? सिंपल सी चीज है भाई, ये देखो मैंने क्या किया है, यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर रिडक्शन हो रहा है, यहाँ पर ऑक्सीडेशन हो रहा है। मैंने रिएक्शन को तोड़ दिया है already, oxidation half reaction, reduction half reaction में। क्लियर? इस रिएक्शन को अब करना क्या है, सिर्फ इन दोनों को बैलेंस करना है। ओके, तो वो आप कर सकते हो हाफ रिएक्शन मेथड से। अगर आपको पसंद नहीं है वो मेथड तो आप ऑक्सीडेशन नंबर मेथड यूज कर लो। ओके, कोई दिक्कत नहीं, मेरे तो फेवरेट बाबा हाफ रिएक्शन वाली है, सिंपल है, फटाफट हो जाती है। ओके, तो यहाँ पर ये अगर आपको रिएक्शन, पूरी रिएक्शन लिखनी है, ओके, पर बैलेंस्ड वाली नहीं, तो अनबैलेंस वाली रिएक्शन कैसे दिखेगी, कुछ ऐसे दिखेगी। मैं रिएक्टेंट्स लिखूंगा सिर्फ, Fe2 plus H two O two, okay, product में Fe3 plus water. तो देखो यहाँ पर ये है हमारी अनबैलेंस वाली रिएक्शन। ओके, यही बैलेंस करने के बाद डिट्टो ऐसे दिखेगी। कैसे बैलेंस करना है, तो आपने अगर रिडॉक्स वाला चैप्टर पढ़ा होगा तो आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि कैसे बैलेंस करना है। अगर नहीं पढ़ा है, आप अगर इस चैप्टर को डायरेक्टली देख रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं, मैं फटाक से दो मिनट में आपको ये रिएक्शन बैलेंस करके दिखा देता हूँ। बाकी के सब तो आपने को खुद को ही करने पड़ेंगे, आपको प्रैक्टिस भी हो जाएगी आपकी उस केस में। ओके, नहीं तो फिर गुड नाइट हो जाएगा यही, यहीं पर करते करते बैलेंस सारे रिएक्शन को। तो देखो ये हाफ रिएक्शन है, ये हाफ रिएक्शन है, तो मैं अलग अलग लिख देता हूँ। क्या होता है दिक्कत, Fe2 plus gives Fe3 plus, और यहाँ पर लिख देता हूँ मैं H2O2 gives H2O। तो यहाँ पर अब बैलेंस कैसे करना है, सिंपल तीन स्टेप बताऊंगा मैं आपको, वही फॉलो करनी है। सबसे पहले तो हाफ रिएक्शन, हाफ रिएक्शंस में तोड़ दो नेट अपने जो एक्चुअल रिएक्शन को, तो वो तो मैंने तोड़ दिया है। दूसरा स्टेप करना है बस, ओके, कैसे तोड़ दिया मैंने बता दिया आपको, किसका ऑक्सीडेशन हो रहा है किसका रिडक्शन हो रहा है वही समझना है, वो तो हम लोग को अभी याद ही है। ओके, क्या क्या बन रहा है, क्या क्या बन रहा है, खत्म। ऑक्सीडेशन किसका हो रहा है, रिडक्शन किसका हो रहा है, लिख दिया, तोड़ के रख दिया उन रिएक्शंस को हाफ हाफ में। दूसरे स्टेप में बैलेंस करना है एटम्स को, तो सबसे शुरुआत करेंगे पहले ऑक्सीजन हाइड्रोजन को छोड़ के बाकी जो एटम्स है उनको बैलेंस करने से। तो देखो यहाँ पर तो आयरन है, ऑक्सीजन हाइड्रोजन को छोड़ के बेचारा बैलेंस्ड है। चलो अगले वाले रिएक्शन पर जाते हैं, दूसरे हाफ रिएक्शन को। स्टेप दोनों को भी एक साथ ही कर दो, काम सिंपल हो जाएगा आपका। यहाँ पर देखो ऑक्सीजन हाइड्रोजन को छोड़ के कोई नहीं है, खत्म। तो दूसरे वाले का फर्स्ट स्टेप हो गया। सेकंड स्टेप क्या है दूसरे वाले का, जो अब बाकी के एटम्स को छोड़ के, मतलब ऑक्सीजन हाइड्रोजन को छोड़ के बाकी के एटम देखे ना, अब ऑक्सीजन हाइड्रोजन को बैलेंस करना है। तो यहाँ पर ऑक्सीजन हाइड्रोजन को अगर हम लोग बैलेंस करने जाएंगे तो कुछ है ही नहीं, ऑक्सीजन हाइड्रोजन यहाँ पर है देखो। तो पहले हम लोग ऑक्सीजन को बैलेंस करेंगे। ओके, तो देखो ऑक्सीजन दो है यहाँ पर, तो यहाँ पर एक ही है, तो कैसे बैलेंस करेंगे, याद रखना, दिमाग में चिपका के रखना, ऑक्सीजन को बैलेंस करना है, Water ऐड करना पड़ेगा। तो यहाँ पर दो ऑक्सीजन है, यहाँ पर एक ऑक्सीजन है, और एक ऑक्सीजन की जरूरत है, तो हम लोग एक Water मॉलिक्यूल ऐड करेंगे, क्योंकि एक Water मॉलिक्यूल में एक ही तो ऑक्सीजन होता है, सिंपल। ओके, तो ये क्या बन जाएगा, टू एच टू ओ बन जाएगा, करेक्ट। तो मैं यहीं पर रफ करके लिख दूं, ओके चलो अपनी स्पेस बता, बचा रहा हूं मैं, चलो टू एच टू बन गया। अब हाइड्रोजन को बैलेंस करना पड़ेगा, देखो क्योंकि यहाँ पर चार हाइड्रोजन हो गए, यहाँ पर तो दो ही ऑक्सीजन, मतलब दो ऑक्सीजन तो हो गए पर चार हाइड्रोजन हो गए, यहाँ पर तो दो ही हाइड्रोजन है। आगे बात समझ में? तो हम लोग क्या करेंगे भैया, यहाँ पर हम लोग दो H प्लस आयन ऐड करेंगे। जब हाइड्रोजन को बैलेंस करना है तो H प्लस आयन ऐड करना है, कितने चाहिए उतने ऐड करना है। तो यहाँ पर तो चार है, ओके, यहाँ पर ऑलरेडी दो है, ओके, तो दो और चाहिए तो दो H प्लस ऐड कर दिए। आगे बात समझ में? ये हो गया दूसरा स्टेप, ऑक्सीजन हाइड्रोजन बैलेंस दोनों का भी हो गया। तीसरा स्टेप, अगर हम लोग का रिएक्शन अगर बेसिक मीडियम हो रहा है तो ही तीसरा स्टेप फॉलो करना है, वो तो आपको पता होगा, इनकेस अगर अच्छी बात है, नहीं पता होगा तो हम लोग एक बेसिक वाला भी देखेंगे, उसमें मैं बता, बता दूंगा आपको तीसरा स्टेप क्या है। फिर अब उसके बाद ओके, सेकंड वाला तो हो गया पूरा, अब थर्ड वाले स्टेप पर आते हैं। उसमें क्या करना है, हमको चार्ज को बैलेंस करना है, बस एटम को बैलेंस करना है, चार्ज को बैलेंस करना है, यही होता है रिडॉक्स रिएक्शन को बैलेंस करने का तरीका, खत्म। ओके, हाफ रिएक्शन तोड़ दिया पहले में, दूसरे में एटम को बैलेंस किया, तीसरे में चार्ज को बैलेंस करना है। चार्ज को कैसे करेंगे हम लोग, इलेक्ट्रॉन की मदद से करेंगे। तो देखो अब यहाँ पर दो प्लस चार्जेस है, तीन प्लस चार्जेस है, ओके, तो हम लोग इस तरह से इलेक्ट्रॉन को ऐड करेंगे कि भाई चार्जेस सेम हो जाए। तो इलेक्ट्रॉन को ऐड करके हम लोग नेगेटिव चार्ज ऐड कर रहे हैं, तो देखो जहां पर ज्यादा पॉजिटिव चार्ज होगा वहीं पर हम लोग इलेक्ट्रॉन को ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर ज्यादा पॉजिटिव चार्ज दिख रहा है थ्री प्लस, तो मैं यहाँ पर अगर एक इलेक्ट्रॉन को ऐड करूंगा तो क्या होगा, plus three minus one plus two हो जाता है, ओके, तो यहाँ पर प्लस टू, यहाँ पर प्लस टू, चार्ज बैलेंस हो गया। उसी तरह से यहाँ पर भी देखो टू प्लस है, ओके, और यहाँ पर तो कुछ भी नहीं है, तो यहाँ पर मैं दो इलेक्ट्रॉन लगा दूंगा तो टू माइनस टू प्लस हो जाएगा, तो बैलेंस होगा नहीं। तो यहीं पर मैं अगर दो इलेक्ट्रॉन लगा दूं तो two, two minus two plus neutral हो गया, शून्य चार्ज, यहाँ पर कुछ नहीं, वहां पर भी शून्य, खत्म। तो दोनों साइड मैंने चार्ज बैलेंस कर दिया, ओके, यहाँ पर शून्य कर दिया, वहां पर भी शून्य कर दिया, ऑलरेडी है वो। आगे बात समझ में कैसे चार्ज बैलेंस किया मैंने तीसरे स्टेप में। अब इलेक्ट्रॉन को बैलेंस करना है, तो सिंपली दो इलेक्ट्रॉन्स है यहाँ पर, तो यहाँ पर भी मुझे दो, दो लगेंगे, तो मैं पूरे इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई करूंगा, two electrons, two F E two plus, two F E three plus. अब सिंपली हमको क्या करना है, रिएक्शन को ऐड करना है, तो मैं बस क्या करूंगा, यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन, यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन उड़ा दिया मैंने, ओके, इस तरफ से, इस तरफ से, ओके। अब बचा क्या और, और कुछ एफ ई थ्री प्लस नहीं है यहाँ पर, okay, F E two plus नहीं है यहाँ पर, तो लिख दूंगा मैं एक साथ उसको। तो देखो two F E two plus, okay, यहाँ पर two H plus H two O two, okay, क्या बन गया, बन गया हमारा एफ ई थ्री प्लस, कितना है, two F E three plus, okay, और फिर दो Water मॉलिक्यूल्स। अब यही रिएक्शन को आप देखो, यही दिखेगा आपको यहाँ पर जो उन्होंने डायरेक्टली दे दिया है, okay, two F E two plus two H plus two F E two plus two H plus plus H two O two plus H two O two gives, gives two F E three plus, okay, यहाँ पर देखो gives two F E three plus two H two gives two F E three plus two H two, मिल गया। सरप्राइज्ड क्या, बस हम लोग ने याद रखा ये ही चीज याद रखी, ये वाली चीज, और ये वाली चीज तो आप सबके लिए सेम ही रहेगी, ओके। तो खत्म, हम लोग ने पूरा रिएक्शन बना दिया। तो नीट में तो आपको रिएक्शन लिखने के लिए तो नहीं बोलेंगे, बिल्कुल आपको बोलेंगे कि यहाँ क्या वो अपना peroxide Fe2+ को किसमें ऑक्सीडाइज कर रहा है, ये पूछ सकते हैं आपसे। और अगर वो ऐसा भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि भाई साहब अगर अपना peroxide Fe2+ को ऑक्सीडाइज कर रहा है तो choose the correct balanced reaction from the given options below. तो करेक्ट बैलेंस्ड रिएक्शन तो आप तब चूज कर पाओगे जब आपको खुद को आता है ना बैलेंस करने के लिए, करेक्ट। तो वो तो सीखना जरूरी है। ओके, ऐसा नहीं समझना है कि भाई नीट में रिएक्शन लिखनी नहीं है तो रिएक्शन लिखने का तरीका ही भूल जाओ, बिल्कुल नहीं। तो Chemistry क्या मजा है उसमें। ओके, तो देखो अब आप रिलेक्टेंट फील नहीं करोगे रिएक्शंस को पढ़ने के लिए। ओके, आप रिएक्शन तक पहुंचने थोड़ा सा देर लग जाएगी, बिल्कुल थोड़ी सी लगेगी, बाकी कुछ नहीं, पर आ जाएगा, आप रिएक्शन तक पहुंच जाओगे, करेक्ट। बिल्कुल याद नहीं रखना पड़ेगा सारी रिएक्शन, बस जो चीज़ याद रखनी है सिंपली सारी रिएक्शन में हम लोग जो याद रखते हैं रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स, वो याद रखनी है, दिमाग लगाना है, पहुंचना है रिएक्शन तक। क्लियर हो गई बात। अब यहाँ पर ये वाला मैंने बताया, अब इसी की तरह आप दिमाग लगा सकते हो बाकी के सारे के लिए। तो जिसको भी लिखना है वो लिख, मतलब स्क्रीनशॉट वगैरह जिसको लेना है ले लो, मैं थोड़ा हट जाता हूँ स्क्रीन से। ओके, ये वाला रिएक्शन, अब इसमें भी H2O2 क्या करेगा, ऑक्सीडाइज करेगा। किसको ऑक्सीडाइज कर रहा है, देखो यहाँ पर सल्फर टू माइनस में है, ओके, और यहाँ पर सल्फर है प्लस सिक्स में। ओके, आप देख लेना यहाँ पर Pb तो प्लस टू में है, ओके, ऑक्सीजन फोर टू ज़ा एट माइनस एट, तो देखो यहाँ पर plus two minus eight, okay, minus six बाहर जाता है तो प्लस सिक्स, तो सल्फर प्लस सिक्स में है। ओके, यहाँ पर सल्फर माइनस टू में है, तो माइनस टू से प्लस सिक्स में कन्वर्ट कर दिया। देखो माइनस टू से प्लस सिक्स, ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडाइज हो गया। ये किसने ऑक्सीडाइज किया, हमारे परऑक्साइड ने। ओके, इसको ऑक्सीडाइज किया, खुद देखो रिड्यूस हो गया Water में, ये बताने की मुझे अब जरूरत नहीं है। तो क्या याद रखना है, पीबीएस, PbSO4 में कन्वर्ट हो गया। ओके, ये दो ये याद रख लिया, और H2O2 water में कन्वर्ट हो गया। दो हाफ रिएक्शंस आपको मिल गई, बैलेंस कर दो, मिल जाएगा आपको पक्का, पक्का ये रिएक्शन मिल जाएगा, मैंने खुद ने ट्राई किया है। ओके, मैं ऐसे बोलूंगा नहीं आपको। चलो, तो आपको समझ में आ गई रहेंगी दो रिएक्शंस, ये एग्जांपल्स ऑक्सीडाइजिंग एक्शन वाली। अब उसी तरह से फटाफट रिड्यूसिंग एक्शन वाली इन एसिडिक मीडियम, तो सेम वे में देखो यहाँ पर अब H2O2 reduce करेगा, रिड्यूस करेगा मतलब खुद भी ऑक्सीडाइज होने वाला है। ओके, तो जब H2O2 खुद ऑक्सीडाइज होगा तो क्या बनेगा, हम लोग ने थोड़ी देर पहले देखा था ऑक्सीडेशन के लिए वो माइनस वन से उसको उसका ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ाना पड़ेगा ऑक्सीजन का, तो माइनस वन से बढ़ाना पड़ेगा मतलब जीरो में जाएगा तो क्या बनना, बने, बनना पड़ेगा उसको ऑक्सीजन, उस रिएक्शन के हिसाब से। ओके, डिस्प्रपोर्शनेशन वाले रिएक्शन के हिसाब से वो याद रख लेना, ऑक्सीजन बनेगा। तो H2O2 हमेशा याद रखना, हमेशा बेसिक हो एसिडिक हो मीडियम, खुद को अगर उसको ऑक्सीडाइज होना है तो वो ऑक्सीडाइज होगा O2 में। ओके, एसिडिक या फिर बेसिक मीडियम हो। क्लियर हो गई बात। अब यहां पर देखना वो किसको रिड्यूस कर रहा है, रिड्यूसिंग एक्शन चल रहा है ना, तो किसको रिड्यूस कर रहा है, यहां पर अपने मैंगनीज को रिड्यूस कर रहा है। तो ये देखो K M N O four potassium permanganate, तो परमैंगनेट आयन है ये। ओके, तो आयन को देख के घबराना नहीं है, दिमाग लगा के बस सोचना है। M N O four minus, तो दिमाग लगाना है के प्लस लगा दूंगा तो क्या हो जाएगा के एम एन ओ फोर, मतलब ये पोटेशियम परमैंगनेट मतलब परमैंगनेट आयन है। ऐसे भी आप पहुंच सकते हो आयन, आयन तक। ये मेरा तरीका है, आप आपका तरीका यूज कर सकते हो। ओके, तो यहां पर देखो ये आयन देखो फोर टू ज़ा एट माइनस एट, ओके, तो यहाँ पर माइनस टू है ना इसका ऑक्सीडेशन स्टेट, इसलिए फोर टू जा eight minus eight minus eight बाहर जाएगा plus eight minus one plus eight plus seven. Okay, तो minus one plus eight plus seven, तो इसका प्लस सेवन ऑक्सीडेशन स्टेट है एम एन का यहाँ पर। और यहाँ पर देखो प्लस टू है, देखो प्लस सेवन से प्लस टू कर दिया बेचारे को, मतलब क्या हो गया, प्लस सेवन से प्लस टू पीछे गया, रिडक्शन, तो इसका रिडक्शन करवा दिया H टू ओ टू ने, खुद हो गया ऑक्सीडाइज ऑक्सीजन में जीरो, माइनस वन से जीरो। ओके, आगे आ गया ऑक्सीडेशन। आगे बात समझ में, दो चीजें याद रख लो, बैलेंस कर लो, खत्म, मिल जाएगा आपको ये वाला रिएक्शन डिट्टो। ओके, उसी तरह से एच ओ सी एल में देखो, अब यहाँ पर ये थोड़ा सा टेढ़ा वाला एग्जाम्पल इन लोगों ने लिया है, शायद आपको इतना ज़्यादा पता नहीं होगा, पी, पी ब्लॉक जिन्होंने पढ़ा होगा उनको पता चलेगा होगा। ओके, ये तो देखो ऑक्सो एसिड है। ओके, अ, मतलब ये एच ओ सी एल जो है पी ब्लॉक में पढ़ोगे आप, ऑक्सी एसिड्स ऑफ हैलोजन है ये। ओके, तो इसमें क्या होता है, इसमें एक्सेप्शनली हमारे जो हैलोजन्स है, ओके, उनका ऑक्सीडेशन नंबर जो है या फिर ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो पॉजिटिव हो जाता है। ओके, तो बहुत ही रेयर चीज़ है, फ्लोरीन के साथ नहीं होता ऐसा, पर मतलब फ्लोरीन के साथ मतलब एच ओ एफ भी होता है, पर स्टिल वो सब जाने दो। यहाँ पर क्लोरीन का ऑक्सीडेशन स्टेट पॉजिटिव है, इतना याद रख लो। ओके, वो पी ब्लॉक में हम लोग पढ़ लेंगे अच्छे से। तो पॉजिटिव कैसे होगा, देखो ऑक्सीजन तो माइनस टू है, हाइड्रोजन का प्लस वन, ओके, हाइड्रोजन का प्लस वन, तो देखो प्लस वन माइनस टू क्या होगा, माइनस वन। ओके, तो यहाँ पर plus one minus two minus one, तो माइनस वन को बैलेंस करने के लिए इसका प्लस वन होना पड़ेगा, क्योंकि ये तो पूरा न्यूट्रल है, तो minus one plus one zero, तो न्यूट्रल हो गया। इस तरह से आप ढूंढ सकते हो ऑक्सीडेशन स्टेट, ऑक्सीडेशन नंबर, वो तो सिंपल सी चीज़ है, आपको पता भी होगी वो, अगर नहीं पता होगी तो अब तक तो सीख गए होंगे आप। ओके, हाँ, अगर इसमें भी कोई दिक्कत रहेगी तो आप जाके देख सकते हो। ओके, रोशनी मैम ने जो वन शॉट वीडियो में पढ़ा है उसमें भी आप समझ सकते हो ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे ढूंढना है। तो यहाँ पर एच ओ सी एल में प्लस वन से क्लोरीन हमारा जा रहा है देखो माइनस वन में। ओके, तो प्लस वन से माइनस वन पीछे गया, रिडक्शन हो गया इसका बेचारे का। और उसी तरह से एच टू टू क्या हो गया देखो ऑक्सीडाइज हो गया जीरो। ओके, खुद माइनस वन से जीरो। ओके, आगे आ गया तो ऑक्सीडाइज हो गया। तो आपको याद रखना है क्या, H O C L C L minus बन रहा है, एच टू टू वो तो याद हो गया होगा आपको, ऑक्सीजन बन रहा है। क्लियर हो गई बात? ओके, तो अब हम लोग देखते हैं ऑक्सीडाइजिंग और reducing action in basic medium. Okay, तो इसके लिए मैं आप एक एग्जांपल लेके बता देता हूं आपको, तो क्या आपको समझ में आ जाए। तो यहाँ पर आप देखोगे, ओके, तो आप, आप क्वेश्चन पूछोगे अब मुझे, मतलब पूछना चाहता चाहिए अच्छे से, आप क्लासरूम में होते तो पूछ लेते हैं मेरे से कि देखो यहाँ पर सर आपने बोला था ऑक्सीडाइजिंग जब भी होगी, ऑक्सीडाइजिंग एक्शन जब भी होगा एच टू ओ टू का, तब हमेशा एच टू टू रिड्यूस होगा, और एच टू ओ टू रिड्यूस किसमें होगा, माइनस वन से वो माइनस टू में चला जाएगा, तो वो Water बन जाएगा। पर यहाँ पर तो Water दिखाई नहीं दे रहा है सर, राइट। भले चलो एफ ई टू प्लस हमें दिखाई दे रहा है सर कि एफ ई थ्री प्लस बन रहा है, ठीक है, ये तो ऑक्सीडाइज हो रहा है, ऑक्सीडाइजिंग एक्शन चलो समझ में आ गई, पर रिड्यूसिंग एक्शन तो समझ में ही नहीं आ रही है, ओ एच माइनस कहाँ से आ गया, ओके, Water तो है ही नहीं। ये तब समझ में आ गया, इसीलिए तो पहले हम लोगों ने शुरुआत की उसी से, रिडॉक्स रिएक्शन को बैलेंस करना है भाई साहब, तभी तो आप पहुंचोगे। ओके, हमेशा यही होगा, देखो यही होगा, एच टू ओ टू जो है वो Water ही बनेगा उसका रिडक्शन होने पर। ओके, पर अब हमारा जब हम लोग बैलेंस करते हैं रिडॉक्स रिएक्शन, तब बेसिक मीडियम होने की वजह से Water में घपला हो जाता है, Water में गड़बड़ हो जाती है। ओके, तो देखो ध्यान से देखना, अब यहाँ पर इस रिएक्शन में Fe2 plus से Fe3 plus बन रहा है, तो सेम वे में हम लोग क्या करेंगे, Fe2 plus का Fe3 plus में कन्वर्जन। ओके, तो हो रहा है, ये हाफ रिएक्शन हो गई ऑक्सीडेशन वाली, ये हो गई रिडक्शन वाली। ओके, सेम वे में हम लोग इसको अब बैलेंस करना शुरू करेंगे, तो फटाफट से देख लेते हैं। देखो यहाँ पर Fe2 plus Fe3 plus बन रहा है। अब बाकी के सारे स्टेप्स तो अपने को पता है, एसिडिक मीडियम के सारे स्टेप्स जो भी सेम है वो मैं बताता, बता, बता, बताता जाऊंगा, जो अलग वाली स्टेप है वो भी आपको समझ में आ जाएगी। तो देखो Fe2 plus Fe3 plus मैंने हाफ हाफ में कर दिया, फिर बैलेंस करना है एटम्स को सेम है। ओके, और इसी के साथ इसका भी देखो, इसको तो बाकी के एटम्स तो है ही नहीं इसमें। ओके, हाइड्रोजन ऑक्सीजन को छोड़ के यहाँ पर आते हैं, फिर हाइड्रोजन ऑक्सीजन है ही नहीं, यहाँ पर आते हैं हाइड्रोजन ऑक्सीजन है। ओके, तो दो ऑक्सीजन है, तो यहाँ पर एक ही Water मॉलिक्यूल है, करेक्ट। तो एक Water मॉलिक्यूल है, मतलब एक ही ऑक्सीजन है यहाँ पर, तो और एक ऑक्सीजन की जरूरत है, तो और ऑक्सीजन के लिए एक और Water मॉलिक्यूल हम लोग लेके आएंगे, तो इसलिए मैं डायरेक्टली यहाँ पर दो Water मॉलिक्यूल्स लिख देता हूँ। ओके, तो दो Water मॉलिक्यूल के चक्कर में चार हाइड्रोजन हो गए यहाँ पर। ओके, और यहाँ पर कितने हैं, दो हाइड्रोजन हो, तो और मुझे दो हाइड्रोजन लगेंगे, तो मैं दो H प्लस ऐड कर दिया यहाँ पर। ओके, तो अब, अब देखना ध्यान से, सेकंड स्टेप में हम लोग ने दो, मतलब ऑक्सीजन हाइड्रोजन को छोड़ के एटम बैलेंस किया, ऑक्सीजन हाइड्रोजन को बैलेंस किया। अब बेसिक मीडियम जब होगा, दिमाग में चिपकाना है हमेशा हमेशा हमेशा, क्या करना है, जो भी H प्लस आयंस रहेंगे उनको न्यूट्रलाइज करवाना है, ऐसे याद रख लो। तो न्यूट्रलाइज कैसे करवाएंगे हम लोग, जितने भी H प्लस आयंस है उतने ही OH माइनस आयंस ऐड करेंगे, सिर्फ उस तरफ ही नहीं, बेचारे इस H प्लस आयंस की वजह से बेसिक मीडियम में दोनों को सफर करना पड़ेगा, दोनों को मतलब दोनों साइड को, तो दोनों side OH माइनस आयंस ऐड करेंगे उतने ही। यहाँ पर दो OH माइनस ऐड किए, वहां पर भी दो OH माइनस आयन। अब ये जो दो OH माइनस आयन दो H प्लस आयन है, इनका मिलन करेंगे हम लोग और इनको दो Water मॉलिक्यूल्स बना देंगे, ये भी भूलना नहीं है लिखने के लिए। ओके, और ये दो Water मॉलिक्यूल्स अब फिर ये H2O2 और फिर ये दो Water मॉलिक्यूल्स देख रहे हो आप ऊपर, और फिर ये दो OH माइनस। अब देखो दो Water मॉलिक्यूल्स, दो Water मॉलिक्यूल्स यहीं पर कैंसिल, तो बनेगा क्या, H2O2 दे रहा है हमें क्या, दो OH माइनस आयंस। ये हमें मिल गया वो सेकंड वाले स्टेप के थर्ड एक्सेप्शनल स्टेप को फॉलो करने के बाद, क्योंकि बेसिक मीडियम है। क्लियर, यहाँ पर तो वो जरूरत ही नहीं है। ओके, वो तो बात ही बन, बात ही खत्म, H प्लस आयन की मतलब कोई गुंजाइश ही नहीं, तो थर्ड स्टेप हम लोग फॉलो ही नहीं करेंगे, मतलब सेकंड स्टेप में जो थर्ड पार्ट है वो फॉलो ही नहीं करेंगे। अब थर्ड स्टेप सिंपली दोनों को भी अप्लाई करना है, चार्ज बैलेंस करना है। देखो टू प्लस है, थ्री प्लस है। ओके, यहाँ पर मैं अगर एक इलेक्ट्रॉन ऐड कर दूं तो plus three minus one, okay क्या हो जाएगा, प्लस टू प्लस टू, खत्म। अब इलेक्ट्रॉन को बैलेंस कर दो। ओके, हाँ यहाँ पर भी इलेक्ट्रॉन को मैंने लेके आना पड़ेगा, तो दो माइनस चार्जेस है, तो दो इलेक्ट्रॉन मैं यहाँ पर लेके आ रहा हूँ। आगे बात समझ में? ओके, तो ये वाला हाफ रिएक्शन भी होगा इलेक्ट्रॉन के टर्म्स में, मतलब चार्ज के टर्म्स में बैलेंस। ओके, पर अब दोनों का भी इलेक्ट्रॉन का नंबर सेम करवाना है हमें। ओके, यही तीसरा स्टेप का लास्ट पार्ट है। तो दूसरा दो इलेक्ट्रॉन है यहाँ पर, तो यहाँ पर भी मैं दो कर दूंगा, दो और दो हो गया।
अब इनको ऐड करना है, तो सिंपली मैं क्या कर रहा हूँ, देखो मैं यहाँ पर अब आपको समझ में आ जाएगा, दो एफ ई टू प्लस इस तरफ रिएक्टेंट साइड में, ओके, तो प्रोडक्ट वाले साइड में एफ ई टू प्लस है क्या, नहीं है, तो छोड़ दो अब। तो two F E three plus two electrons, okay, product वाले साइड में इस रिएक्शन के, इस वाले के रिएक्टेंट में ढूंढेंगे हम लोग, two F E three plus two plus two electrons है क्या, तो two F E three plus two electrons नहीं है, पर टू इलेक्ट्रॉन्स तो है, okay, two F E three plus नहीं है, two electrons two electrons cancel कर देंगे। ओके, अब मैं इसको ढंग से लिख दूंगा, तो देखो two F E two plus, देखने, देखना two F E two plus, अब मैं लिख रहा नहीं हूँ, देखो two F E two plus arrow की इस तरफ रिएक्टेंट्स में प्लस H2O2, एक ही H2O2 है, ओके, तो two F E two plus plus H two O two, okay, हो गए हमारे रिएक्टेंट्स कंप्लीट। अब प्रोडक्ट्स देखना ध्यान से, two F E three plus और two O H minus ions, okay, तो देखो two F E three plus और two O H minus ions मिल गया हमें हमारा रिएक्शन। ओके, तो Water यहीं पर निकल गया बेचारा, इसीलिए हम लोग को ओ एच माइनस आयंस यहाँ पर दिख रहे, तो कंफ्यूज नहीं होना है कि भाई पानी गया कहाँ। ओके, तो प्रोडक्ट में क्या बन रहा है, ओ एच माइनस आयन बन रहा है, बिल्कुल बे मतलब H two O two water में ही कन्वर्ट हो रहा है। ओके, पर बैलेंस करने के चक, मतलब बैलेंस करने के इसमें वो Water चला गया, तो ओ एच माइनस आयन हमारा प्रोडक्ट मिल रहा है। क्लियर? तो ऐसे याद रखना है अपने को बेसिक वाले के टर्म्स में। अब इसी तरह से आप इसको भी देख लो, okay, M N two plus M N four plus oxidise हो रहा है ये, ओके, खुद रिड्यूस हो रहा है सेम तरीके से, सेम तरीके से, क्योंकि बेसिक मीडियम में भी हो रहा है ना, तो ये खुद रिड्यूस हो रहा है। ओके, एक्चुअल में किसमें हो रहा है, Water में ही। ओके, पर Water में हम लोग बैलेंस करने के बाद ये ओ एच माइनस आयंस में जाता है। अब ओ एच माइनस आयंस में भी देखो यहाँ पर ऑक्सीजन के ऊपर माइनस टू ही है। ओके, तो देखो ये माइनस वन से माइनस टू ही हो रहा है अल्टीमेटली। ओके, रिडक्शन ही हो रहा है इसका भी, पर कैसे हो रहा है मैंने बताया। अब same way reduction, reducing action in basic medium, तो रिड्यूसिंग एक्शन मतलब अब रिड्यूस करवाएगा, किसको करवा रहा है, देखो आई टू को करवा रहा है आई माइनस में, तो यहाँ पर इसका ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो होता है, जीरो से माइनस वन में चला गया, राइट, जीरो से माइनस वन में रिडक्शन हो गया। अब खुद भी देखो, खुद किसमें ऑक्सीडेशन में हमेशा मैंने बोला था ऑक्सीजन में ही होगा ये, ओके, तो खुद किसमें हो गया, ऑक्सीजन में हो गया। थोड़ा ये एक्सेप्शनल बिहेवियर था, पर फिर भी अगर आपको जो बेसिक चीज़ है वो याद रहेगी ना कि भाई H two two water ही बनेगा, और फिर आप जब बैलेंस करने के लिए शुरुआत करोगे तो आपको अल्टीमेट प्रोडक्ट में आपको हाइड्रोक्साइड आयंस मिल जाएंगे, तो आपका आंसर गलत नहीं होगा। ओके, तो बस ये याद रखना एक्सेप्शनल चीज कि बेसिक मीडियम में भाई ऐसा सब कुछ होता है हमारे पेरोक्साइड के साथ। क्लियर? ओके, ये एक्सेप्शनल है, बाकी के सब में तो Water ही बनेगा, राइट, मतलब ऑक्सीडाइजिंग एक्शन इन एसिड के मीडियम में तो Water ही बन रहा था। यहाँ पर देखो एच टू टू ऑक्सीजन ही बनेगा। ओके, तो माइनस वन से जीरो, सिंपली सेम वे में आप दोनों का भी हाफ रिएक्शंस मैंने बता दिया। ओके, याद क्या रखना है वो भी आपको पता चल गया होगा अब। ओके, आई टू बन रहा है आई माइनस, ओके, ये तो आपको याद हो गया होगा। अब H two O two बनता है ऑक्सीजन, ये तो मैंने पहले ही बताया था। ओके, पिछले वाले स्लाइड में बताया था मैंने, H two O two बनता है ऑक्सीजन। ओके, भले एसिडिक हो बेसिक हो, अगर वो ऑक्सीडाइज हो रहा है तो वो ऑक्सीजन ही बनेगा। तो यहाँ पर भी देखो रिड्यूसिंग एक्शन में खुद ऑक्सीडाइज हो रहा है तो ऑक्सीजन ही बनेगा। ओके, अब यहाँ पर आगे M N O four minus, तो इसमें भी देखो प्लस सेवन पिछले ही रिएक्शन वाले एग्जाम्पल में देखा था, तो प्लस सेवन से ये यहाँ पर जा रहा है प्लस फोर में, ओके माइनस फोर है ये, टू टू ज़ा फोर माइनस फोर, तो ये प्लस फोर, ओके तो प्लस प्लस सेवन से माइनस प्लस सेवन से प्लस फोर में जा रहा है, रिडक्शन हो रहा है, करेक्ट, और खुद का ऑक्सीडेशन हो रहा है, देखो कहाँ पर गया ऑक्सीजन। ओके ये दोनों चीजें याद रखना, हाफ रिएक्शन को बैलेंस करना, ये पूरा मिल जाएगा गारंटी। ओके मैंने खुद ने किया है यार, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। ओके क्लियर हो गई बात। तो ये थे हमारे Chemical Properties के सारे रिएक्शंस जो मैंने आपको समझाए। ओके तो आपको शायद इसमें अब कोई दिक्कत नहीं आएगी याद रखने में भी और इन रिएक्शंस तक पहुंचने में भी। ओके तो चलो अब Heavy Water वाला सेक्शन देख लेते हैं, पार्ट देख लेते हैं। छोटा सा पार्ट दिया एकदम टेक्स्ट बुक में, पर इसमें देखो प्रिपरेशन तो इसकी तो एक दो लाइन, एक लाइन में बताया कि बाय प्रोडक्ट होता है फर्टिलाइजर इंडस्ट्रीज का, उसी से हम लोग को Heavy Water मिल जाता है, या फिर हम लोग एग्जॉस्टिव इलेक्ट्रोलाइसिस ऑफ Water करके ले सकते हैं। अब ये एग्जॉस्टिव इलेक्ट्रोलाइसिस ऑफ Water थोड़ा मैं सोचा कि एलेबरेट कर दूं इसको, कुछ दिया नहीं टेक्स्ट बुक में इसके बारे में। देखो सिंपली सिंपल चीज़ है, Water का इलेक्ट्रोलाइसिस करेंगे हम लोग, पर एग्जॉस्ट करते रहेंगे, लास्ट तक करते रहेंगे, एकदम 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 लास्ट तक इलेक्ट्रोलाइसिस करते रहेंगे, जब तक हमें लग नहीं रहा है कि भाई हमारा सारा का सारा Water हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में बदल नहीं गया है तब तक। ओके बैलेंस नहीं किया मैंने, उसमें ध्यान मत दो, बस बताने की कोशिश कर रहा हूँ मैं, Water और हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में बदल जाता है अपना Water, तो तब तक हम लोग करेंगे, क्योंकि क्योंकि हमारा जो Water होता है उसमें थोड़ी मात्रा में Heavy Water पक्का होता है नेचुरल Water में। ओके और इसी Heavy Water की हमें तलाश है, उसी को तो प्रिपेयर कर रहे हैं हम लोग। ओके तो हम हमारे नेचुरल Water से Heavy Water को ऐसे एक्सट्रैक्ट करते हैं, लास्ट तक हम लोग इसका इलेक्ट्रोलाइसिस करेंगे, एग्जॉस्टिव करेंगे, ताकि जो बचेगा बाद में लास्ट में फ्रैक्शन जो बचेगा वो Water नहीं होगा, वो Heavy Water होगा। ओके तो वैसे हम लोग Heavy Water को निकाल लेंगे। क्लियर हो गई बात, समझ में आ गई? इंटरेस्टिंग सी चीज है ना। चलो अब यही Heavy Water को यूज करके हम लोग बहुत सारे ड्यूटेरियम कंपाउंड्स बना देते हैं। ओके अब इन रिएक्शंस को आपको अगर समझना होगा या फिर आपको याद भी रखना होगा ना, तो Water के साथ रिलेट कर लो सिंपली। ओके तो जैसे कैल्शियम कार्बाइड, ओके H2O लिख दो तो क्या होगा, सी टू एच टू, ओके मतलब ethyne, right, C two H two, ऐसे होता है सी टू एच टू, करेक्ट। और फिर C O, C A O D two, तो सी ए ओ एच ट्वाइस। तो Water के रिएक्शन मतलब Water डी टू के जगह पे पानी लिख देना बस लिखने के सेक के लिए, और फिर for for sake of writing, और फिर बाद में बस ये रिएक्शन को थोड़ा समझ लेना, मतलब ये रिएक्शन आपको लिखने के बाद आसान हो जाएगा ये रिएक्शन को याद करना। ओके क्योंकि वो जो डी वाला जो पार्ट है ना वो बहुत नया है हमारे लिए, तो वो डी वाले रिएक्शन शायद आपको लग रहे होंगे कि क्या ही है ये। ओके कुछ नहीं है, Water के Water लिख लो डी टू के जगह पर और रिएक्शन को थोड़ा एक बार देख लो तो लगना लगेगा अपने जैसा रिएक्शन है कुछ, और फिर उसके बाद में आपको फिर ऑटोमेटिकली याद ही हो जाएगा। एच टू की जगह सिर्फ डी टू लगा देना है, खत्म। ओके जहाँ पर भी एच है वहाँ पर डी लगा देना है। इसी को भी ऐसे ही याद रख लो। Okay S O three, okay D two के लिए बस लिखने के सेक के लिए लिखो, हाँ मैं बस आपको एक याद रखने की टेक्निक बता रहा हूँ। ओके तो S O three plus H two O gives H two S O four. तो देखो ओके, तो बस H के जगह पर D लगा दो, तो S O three plus D two O gives D two S O four. याद होने का सिंपल तरीका बता रहा हूँ मैं। ओके, इसमें भी सेम वही लॉजिक आप अप्लाई कर देना। तो यहाँ पर देखो सी एच फोर ऐसे आ जाएगा आपका, twelve H two O gives three C H four, तो ऑटोमेटिकली वो D वाला चीज़ याद हो जाएगा। ओके, वो रिएक्शंस ये जो हो रही है, ये ऐसी रिएक्शंस ड्यूटेरियम कंपाउंड्स बनने के लिए हम डी टू का इस्तेमाल कर रहे हैं। याद रखने के लिए मैंने एक सिंपल ट्रिक भी आपको बता दी। तो इसके साथ दोस्तों हम लोग इस वीडियो के एंड तक आ गए हैं। तो आई होप आपको बहुत मजा आया होगा, चीज़ें आपको समझ में आई होंगी जो मैंने इस वीडियो में आपको समझाने की कोशिश की है। ओके, तो बिल्कुल ये चीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको समझ में आया या नहीं आया, मुझे बहुत अच्छा लगेगा, आपके कमेंट्स का मैं वेट करूंगा। और वैसे तो जैसे कि आप सभी को पता है, LearnoHub मतलब फ्री है पर बेस्ट है। तो मिलते हैं आगे PYQs और MPQs के साथ इस चैप्टर के। तब तक के लिए पढ़ते रहना इस चैप्टर को। Stay tuned, bye bye and have a great day.